केंद्र की मोदी सरकार ने सोमवार को नागरिकता कानून यानी CAA का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। इसे लेकर विपक्षी दलों ने हमले शुरू कर दिए हैं। सपा प्रमुख Akhilesh Yadav ने कहा कि जब देश के लोग रोजी रोटी के लिए बाहर जा रहे हैं तो नागरिकता कानून लाने से क्या होगा। वहीं बसपा प्रमुख मायावती ने चुनाव से ठीक पहले इसे लागू करने पर केंद्र सरकार की नीयत पर सवाल खड़ा किया है। सपा प्रमुख Akhilesh Yadav ने सरकार को निशाने पर लेते हुए हमला बोला है। अखिलेश ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा कि जब देश के नागरिक रोजी रोटी के लिए बाहर जाने पर मजबूर हैं तो दूसरों के लिए नागरिकता कानून लाने से क्या होगा। अखिलेश ने कहा कि जनता अब भटकावे की राजनीति का भाजपाई खेल समझ चुकी है। भाजपा सरकार ये बताए कि उनके 10 सालों के राज में लाखों नागरिक देश की नागरिकता छोड़कर क्यों चले गए। अखिलेश ने कहा कि चाहे कुछ हो जाए, कल इलेक्टोरल बांड का हिसाब तो देना ही पड़ेगा और फिर केयर फंड का भी। वहीं मायावती ने एक्स पर लिखा कि केंद्र सरकार द्वारा नागरिकता संशोधन कानून को अब ठीक चुनाव से पहले लागू करने के बजाय इसको लेकर लोगों में जो संदेश, असमंजस्य व आशंकाएं हैं उन्हें पूरी तरह से दूर करने के बाद ही लागू किया जाना बेहतर होता। गौरतलब है कि मायावती ने इस बार लोकसभा का चुनाव अकेले लड़ने का फैसला किया है। उन्होंने यूपी में अभी तक तो तीन प्रत्याशी घोषित किए हैं, तीनों मुस्लिम समुदाय के हैं। उनकी इस रणनीति को सपा Congress को चोट पहुंचाने के नजरिए से देखा जा रहा है। CAA को विपक्षी दल मुस्लिम समुदाय से ही जोड़कर देख रहे हैं, विपक्षी से ध्रुवीकरण से जोड़ रहे हैं। इसे लेकर पहले भी लंबा आंदोलन चला था, एक साल बाद इसका नोटिफिकेशन लागू हुआ है। बता दें कि CAA के जरिए मोदी सरकार लोकसभा चुनाव से पहले तीन मुल्कों के गैर मुस्लिम अल्पसंख्यकों को भारत की नागरिकता देने के लिए कानून को लागू करने की तैयारी कर चुकी थी। इसके लिए केंद्रीय गृह मंत्रालय की ओर से इसके लिए पोर्टल भी तैयार है और इस पोर्टल पर नागरिकता पाने के लिए आवेदन किया जा सकता है। भारत में नागरिकता संशोधन अधिनियम यानी CAA लागू हो गया है। केंद्र की मोदी सरकार ने इसके पहले अधिसूचना जारी कर दी। वहीं देश में CAA लागू होने को लेकर समाजवादी पार्टी के मुखिया Akhilesh Yadav की पहली प्रतिक्रिया सामने आई है। सपा मुखिया अखिलेश ने BJP पर निशाना साधते हुए कहा कि देश के नागरिक रोजी रोटी के लिए बाहर जाने पर मजबूर हैं, तो दूसरों के लिए नागरिकता कानून लाने से क्या होगा। बता दें, नागरिकता संशोधन कानून के अंतर्गत पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान में आए गैर हिंदुओं को भारत की नागरिकता प्रदान की जाएगी। CAA के तहत इन देशों से आए हिंदू, ईसाई, सिख, जैन, बौद्ध और पारसी समुदाय के लोगों को भारत की नागरिकता दिए जाने का प्रावधान भी शामिल है। संसद के दोनों सदनों से CAA 11 दिसंबर 2019 में पारित किया गया था। इसके एक दिन बाद राष्ट्रपति की ओर से इसे मंजूरी दे दी गई थी। Video desk, Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।